Ram Ram. <coughs> Ram Ram, जय हिंद। कुछ बेसिक किताबों के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि किताबें बहुत ज़रूरी होती हैं, उसके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। और एक चीज़ और हम यहाँ पे बता दें कि जो हम किताबें बताने जा रहे हैं, इन किताबों में अगर कोई किताब तुम्हारे पास इसकी ऑल्टरनेटिव है और तुम उससे अच्छा कर पा रहे हो, कोई ज़रूरत नहीं इस किताब में स्विच होने की, कोई ज़रूरत नहीं है। हम एक ही बेसिक किताबें बता रहे हैं कि अगर अभी नहीं लिए तो इन किताबों पे भरोसा कर सकते हो, हमने देखी हुई है, पढ़ी हुई है, तो हमें सही लगती हैं बस, ठीक है। सबसे पहला है करंट अफेयर्स की। देखो दो किताबें चलेंगी करंट अफेयर्स के लिए, एक किताब से करंट अफेयर्स कंप्लीट नहीं हो पाएगा। घटना चक्र कंपलसरी है, वो तो एकदम रामबाण है। उसके साथ साथ दृष्टि की ले सकते हो, जो छः महीने का कंपाइलेशन आता है, छः महीने का, ठीक है। अगर दृष्टि थोड़ी सी देखो, क्योंकि क्या होता है दृष्टि की लैंग्वेज थोड़ी सी टफ होती है, क्योंकि वो बेसिकली टारगेट यूपीएससी को करते हैं, तो उनकी लैंग्वेज हो सकता है तुम्हें थोड़ी समझ में ना आए। अगर ऐसा हो रहा है तुम्हारे साथ तो उसकी जगह तुम स्विच कर सकते हो, कोई भी अल्टरनेट बुक ले लो तुम उसके साथ। अरे वो क्या प्रकाशन था, नाम नहीं याद आ रहा है, सॉरी, बट तुम देख लेना कोई भी प्रकाशन, लेकिन घटना चक्र हमारी रहेगी, कंपलसरी है, ठीक है। दूसरा सेक्शन है हमारे पास सामान्य ज्ञान का। एक चीज़ ये समझो, सामान्य ज्ञान की तैयारी हम ये कहेंगे कि ऑनलाइन मत करो, ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि सामान्य ज्ञान क्या है ना, समझने की चीज़ है, ठीक है। और उसमें जो चीज़ें समझनी है वो किताबें बहुत अच्छी तरीके से समझा देंगी। फिर भी अगर तुम्हें लगता है कि किसी का कोर्स परचेस करना चाहिए तो वो टोटल अप टू you, बाकी हमें नहीं लगता सामान्य ज्ञान का कोर्स लेना चाहिए। रोजगार विद अंकित और ऑप्शनल, देखो ये किताब है उसके लिए आपकी स्टैटिक जीके के लिए कि रोजगार विद अंकित की जो स्टैटिक जीके की आती है और उसके साथ साथ ऑप्शनल को अटैच कर लेना, दो किताबें ये हो जाएंगी तुम्हारी, ठीक है। इसके बाद <clears throat> Lucent अगर अच्छी लगती है तो वो फिर तुम्हारे ऊपर है, अदरवाइज अगर हम सजेस्ट करेंगे तो हम सजेस्ट करेंगे एनसीईआरटी बेस्ड कोई भी किताब, कोई भी ऐसी किताब जो एनसीईआरटी बेस्ड हो उस पर थोड़ा सा भरोसा कर लो, ठीक है। अब वो किताब एक खान सर की भी किताब आती है या फिर मार्केट में बहुत सारी किताबें आती हैं जो एनसीईआरटी बेस्ड होती है, पूरी एनसीईआरटी का कंपाइलेशन होती है। अब इसके लिए क्या करोगे, मार्केट में जाके चेक करना पड़ेगा, ये ऑनलाइन मत लेना, इसलिए हम लिंक नहीं देते हैं कभी भी, ठीक है। और जबकि अगर हम लिंक देंगे उसमें मेरा ही प्रॉफिट है, बट हम चाहते हैं कि तुम पहले मार्केट जाओ, तो एक किताब ले लेना जो एनसीईआरटी बेस्ड हो, ध्यान रखना एनसीईआरटी बेस्ड हो लेकिन ऑप्शनल ना हो कि क्वेश्चन दिया उसका आंसर दिया, वो वाली नहीं, थ्योरेटिकल हो बट एनसीईआरटी बेस्ड हो अगर तो मिल जाए तो वो ले लेना, नहीं तो फिर लूसेंट से काम चला लेना। उसके बाद एक छोटी किताब आती है कंप्यूटर की, बिल्कुल पतली सी किताब, वो सेपरेट ले लेना। कंप्यूटर की जो पतली किताब आती है वो अलग से ले लेना, वो किसी भी प्रकाशन की ले लोगे, उसमें तुम खुली छूट है, जिसकी भी लेना चाहो किताब वो ले सकते हो, ठीक है। अब आते हैं हम लोग गणित पे। देखो गणित का ऐसा है कि हम चाहते हैं, तुम सबसे ये कहना चाहते हैं कोर्स परचेज जरूर कर लेना, किसी भी टीचर का करो, हम नहीं तुम्हें बता रहे हैं कि किसका कोर्स लेना किसका नहीं, लेकिन तुम एक बैच जरूर परचेज करना, बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो गणित की अगर हम बात करें तो सबसे पहला है कि क्लास नोट्स ऑफ अलजेब्रा, अर्थमेटिक के क्लास नोट्स लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन अलजेब्रा के क्लास नोट्स जरूर लेना, जिसमें कि अगर तुमने बैच नहीं लिया है तो, क्योंकि अर्थमेटिक तुम यूट्यूब से देख के सारी चीज़ें समझ भी जाओगे, लेकिन अलजेब्रा के लिए तुम्हें क्लास नोट्स लगेंगे, ठीक है। उसके साथ साथ अभिनय सर की मैथ्स की किताब आती है अलजेब्रा। अगर देखो, अगर तुम्हें क्लास नोट्स, अ, समझ में, मतलब तुम्हें लगता है कि इतने भी कमज़ोर नहीं है, अब चीज़ें हो जाएंगी, तो इससे अच्छा है फिर डायरेक्ट अभिनय मैथ्स की जो आती है अलजेब्रा किताब, बेहतरीन किताब है, आराम से उसमें तुम्हें सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, अलजेब्रा का काम उससे हो जाएगा। बाकी राकेश यादव सर या गगन प्रताप की अर्थ अर्थमेटिक की किताब ले सकते हो। मतलब कि क्लास नोट्स ऑफ अलजेब्रा ये सबके लिए नहीं है, जिनको बहुत ज़्यादा वीक है उनके लिए है क्लास नोट्स, क्योंकि क्लास नोट्स में एकदम कोचिंग का मटेरियल टाइप मिल जाता है। अगर तुम थोड़े बहुत भी अगर तुम जानकार हो तो ये अभिनय सर की जो मैथ्स की किताब है अलजेब्रा की, इससे भी तुम्हारा काम हो जाएगा, बढ़िया किताब है, और ये ले लेना। और एक इन दोनों, अ, लोगों में से किसी की एक की अर्थमेटिक की किताब ले लेना, ठीक है। और अब बात करते हैं अंग्रेजी की। देखो मेरा ये भरोसा हमेशा से रहा है कि किताबें हम बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, हम फोकस करते हैं प्रैक्टिस सेशंस पे। जितना प्रैक्टिस आप कर सकते हो उतना ही मदद आपकी मिल जाए, हो जाएगी आपकी। नीतू मैम, मैम की जो इंग्लिश की आती है वॉल्यूम, वो तो सदा बाहर है, सबके लिए बेहतरीन इंग्लिश, हिंदी माध्यम सबके लिए बेस्ट है, वो किताब तो तुम तीन चार बार पढ़ डालो, ठीक है। उसके साथ साथ नीतू मैम या नियॉन मैन की आती है वोकेबलरी की बुक अलग से, नीतू मैम ने भी एक लॉन्च करी है अपनी अभी एक नई नई किताब, उसको भी ले सकते हो, या फिर नियॉन मैन की किताब ले सकते हो, दोनों में से कोई भी किताब ले सकते हो आप, ठीक है। और उसके साथ साथ आखिरी में अगर दोनों ही नहीं लेना चाहते हो, तुम बहुत और डेप्थ में जाना चाहते हो तो केवल ब्लैक बुक ले लेना। लेकिन अब तुम यहाँ पे नीतू मैम की जो इंग्लिश की वोकेबलरी है वो भी अलग से लेके बैठे हो, नियॉन मैन भी ले आए हो, ब्लैक बुक भी ले आए हो, ये तो इसमें पैसा बर्बाद करोगे और कुछ नहीं, क्योंकि ऑलरेडी जो वॉल्यूम वन है उसमें भी वोकेबलरी है, लेकिन इतने में काम होगा नहीं, इसलिए एक एडिशनल कर रहे हैं। बाकी चीज़ों के लिए हमने बता ही दिया था, न्यूज़पेपर पढ़ना है, सब कुछ करना है, ठीक है। ये हो गई चीज़ें। अब तुम कहोगे रीजनिंग की बात नहीं करी, रीजनिंग में किताब कोई नहीं लेनी है, रीजनिंग में सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर उठाना है, पिनेकल की, पिनेकल की आती है शायद, ठीक है, या फिर किरण की ले सकते हो। तो चार प्रीवियस ईयर बुक लगेंगी, जिसमें कि एक मैथ्स की होगी, एक इंग्लिश की होगी, एक होगी हमारी सामान्य ज्ञान की, एक रीजनिंग की। ये चार किताब तो भैया लेनी पड़ेंगी, इनमें तो कुछ नहीं कर सकते हो। बस ये किताबें बस इतनी चाहिए। अब कुछ लोगों को ये भी किताबें ज़्यादा लग रही होंगी, लग सकती हैं ज़्यादा, लेकिन क्या करें, सिलेबस उतना है कि इतनी किताबें, इतनी ही किताबें लगेंगी आपकी। अगर ऐसे यूपीएससी करने जाओगे उसमें तो बैंड बज जाए, क्योंकि उसमें तो किताबों का अंबार लग जाता है, ना चाहते हुए भी आपको तीस किताबें लगभग ख़त्म करनी पड़ेंगी, इसमें तो उतना फिर भी नहीं, दस से चौदह किताबों में काम हो जाएगा, ठीक है। और देखो अगर तुमने अच्छे से पढ़ाई करी है तो जो प्रीवियस ईयर पेपर है वो तो ऐसे सॉल्व कर दोगे, तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझो और <coughs> इतनी किताबें लगेंगी ही लगेंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।